हाँ, तो आईज देखो अपनी नॉर्मल आईज की तरह नहीं है, थोड़ी टिल्टेड है, ठीक है। स्टार्टिंग पॉइंट और एंडिंग पॉइंट अगर ज्वाइन करो तो आईज कैसे आ रही है, ऐसे टिल्टेड सी। और एक काम करो, अब कर ही रहे तो फोन में खोलो और फोन में साइज नापना चालू करो, टिप से लेके एंड तक <clears throat> 3.5 centimetre, ठीक है। तो इस तरीके से आ रही है, ऐसे रखना, बगल में अपना फोन स्केचबुक रखना, यहाँ से एक हल्की सी ऐसे लाइन खींचना, ठीक है। ये मैंने एक लाइन खींच दी, ओके। अब क्या करना है, मुझे 3.5 सेंटीमीटर मार्क लगाना है, तो 0 यहाँ पे, 3.5 यहाँ पे, ठीक है। अब विथ देखो, अगर तुम यहाँ पे लाइन ड्रॉ करते हो बीच में तो इक्वली तो जा नहीं रहा है, ये ऊपर का एरिया ज्यादा बड़ा है, ठीक है। ध्यान से देखना अपना, ऊपर का एरिया ज्यादा बड़ा है, नीचे का एरिया छोटा है, ओके। तो पूरी आईज की लेंथ अंदर वाली, ये जो व्हाइट पोर्शन है यहाँ से लेके यहाँ, ये बाहर वाला कर्व नहीं, ये अंदर वाला, तो यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस है 1.1 सेंटीमीटर, तो 0.6 सेंटीमीटर ऊपर देते हैं, ठीक है, 0.6 या 0.7, और बाकी का 0.5 0.4 नीचे, ओके। ये मेजरमेंट के साथ बता रहा हूँ ताकि जो पहली आय बने अपनी वो थोड़ी ढंग की बने। ये जो लाइंस ड्रॉ कर रहे हो बहुत लाइटली करना, ठीक है। मैं इसलिए डार्क कर रहा हूँ थोड़ी, वरना कैमरे पे नहीं दिखेगी। फिर आता है टिप पे। अब टिप देखो कितनी है, टिप है टेक्निकली देखा जाए, आईज ज्वाइन करो, 5.5 सेंटीमीटर, 0.55 सेंटीमीटर, तो यहाँ पे अपन की टिप आती है, ठीक है। तो ये अपना जो मेजरमेंट है, मतलब टिप इतने में आएगी, ये मेजरमेंट हो जाते हैं अपने कि अपन ने मेजरमेंट ले लिया कि ये 3.5 था, ऊपर से नीचे या 1.1 था, ओके। तो इतने मेजरमेंट लो और ड्रॉ करना स्टार्ट करो। यहाँ ध्यान दो सब लोग, पेंसिल रखो। तो देखो ये ट्रायंगल शेप है, ठीक है, ऊपर की तरफ पॉइंटेड, तो ये हल्का सा गया ऐसे, ये ट्रायंगल शेप है, ठीक है। थोड़ा सा नीचे की तरफ और आएगा, बाकी ठीक है। अब ऐसे नहीं कि धीरे से उठेगा, नहीं, यहाँ से डायरेक्ट कर्व उठ गया। अगर तुम आधा हिस्सा इसमें डिवाइड करो तो ये जो कर्व उठा है ये पहले आएगा। अब इसका मतलब क्या है, मतलब जो कर्व टच कर रहा है वो यहाँ पे है, instead of being in centre वो पहले ही टच कर रहा है। तो मैंने क्या किया, ऐसे टच कराया, ऐसे बीच में टच करे रहने दिया, और फिर ये थोड़ी लंबी सी एक स्ट्रीक ले गया मेरी लाइन, ओके। सेम चीज नीचे वाले पे की, यहाँ पे टच कराया और फिर ये एक लंबा सा कर्व ले गया, ठीक है, आंखों का जो शेप था, अब जरा थोड़ी टिप क्या है, टिप अपवर्ड फेसिंग हो गई है, ऐसे ऊपर की तरफ जा रही है, वो नहीं करना था, थोड़ा देखो नीचे की तरफ है, मतलब इस फ्लो में है, उस तरीके से बनाएंगे टिप। इस तरीके से दो कर्व आ गए। ठीक है, इसके अलावा कुछ नहीं करना है। यहाँ से हल्का सा कर्व उठाओगे, इसकी आउटलाइनिंग करी, बहुत ज़्यादा मोटी नहीं करनी है, बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं, और ऐसे रफ भी नहीं करनी है, एकदम फेयर रखना। ठीक है, धीरे धीरे गए, यहाँ से एक हॉरिजॉन्टल लाइन यहाँ ज्वाइन होती है, यहाँ से नीचे एक कर्व स्टार्ट होता है, एक आउटलाइन इसकी, और वो भी इतने में ही ज्वाइन होती है। फिर तुम्हें आयरिस का पता चल गया, दिख रही है आयरिस। अब आयरिस ये देखो वाइड कितनी है, ये है 1.5 सेंटीमीटर वाइड। तुमने यहाँ लगाया एक कर्व मार्क और यहाँ लगाया एक मार्क। ठीक है, अब ऐसा नहीं है कि तुम यहाँ से लेके पूरा यहाँ ही ज्वाइन, यहाँ तुम्हें पूरा एक सर्कल का पार्ट दिख रहा है। तुमने यहाँ से कर्व करना स्टार्ट करे धीरे धीरे, नीचे टच नहीं करे क्योंकि यहाँ पे भी देखो ध्यान से नीचे टच नहीं हो रहा है, हल्का सा पास में लाया उसके और फिर वापस ऊपर जाने लगे। और फिर कुछ नहीं, प्यूपिल जो रहती है अपनी वो ऊपर की तरफ है। ओके, इस तरीके से अपन ने आई का अपना जो स्ट्रक्चर है वो ड्रॉ कर लिया। अब ऊपर वाला देखो तो ऊपर वाले का डिस्टेंस नीचे से देखा मैंने, वो आता है 0.7 सेंटीमीटर, तो मैंने यहाँ 0.7 सेंटीमीटर पे ऐसे मार्क लगाया। अब कैसे, यहाँ पे थोड़ा फ्लैट है, फ्लैट इन the sense हल्का सा कर्व्ड है, हल्का सा, तो ये हल्का सा कर्व्ड ऐसे आया और फिर नीचे की तरफ मुड़ गया ये। ठीक है, ये ऐसे आया और फिर ये नीचे की तरफ मुड़ गया। ठीक है, फिर ये पीछे भी है, ऐसे आया और फिर ये पीछे की तरफ कर्व हो गया। एक कर्व ये गया और एक कर्व ये गया। ठीक है, इस तरीके से मैंने दोनों साइड दो दो कर्व निकले। फिर नीचे की तरफ देखो, बहुत ज़्यादा पास भी नहीं, बहुत ज़्यादा दूर भी नहीं, इस तरीके से यहाँ पास में है, नीचे की तरफ दूर है, तो ऐसे आया ये कर्व, फिर हल्का सा एक कर्व, इस तरीके से एक कर्व। ओके, पेंसिल ऐसे पीछे पकड़ो और इसी हिस्से को हल्का हल्का ऐसे शेड करते हुए, जैसे ये आउटलाइनिंग दिख रही है ना, इस थोड़ा सा सोलन पार्ट, ये वाले हिस्से में हल्की सी आउटलाइन शेड करते हुए यहाँ ले जाओ। तो आई का एक पोर्शन जो अपन को चाहिए होता है शेडेड, वो अपना हो चुका है। अब जरूरी चीज़ है आई लैशेस। तो आई लैशेस इसमें देखो मल्टी डायरेक्शनल है। अपन जो अलग अलग कर्व लगा रहे थे एक डायरेक्शन में, उसकी जगह अलग अलग डायरेक्शन में। तो सब देखो इसके ऊपर ऊपर तक जा रहे हैं। कैसे जा रहे हैं, कोई भी डायरेक्ट ऊपर नहीं करेगा ऐसे, इनका डायरेक्शन हल्का सा नीचे आ रहा है, फिर ऐसे ये जे शेप रहता है, ये है। तो सेंटर पे जो है वो इस तरीके से जाएंगे, एक यहाँ, एक यहाँ और एक बीच में ऊपर। फिर इस तरीके से दो दो के पेयर में जा रहे हैं, दो दो तीन तीन के पेयर में। तो यहाँ ध्यान देना, ज्यादातर तीन तीन चार चार के पेयर में। फिर सेंटर से स्टार्ट होता है इस तरीके से ऊपर, ठीक है। अब जरूरी नहीं कि एक बार में ऊपर आ रहा हूँ, अपन कैसे बनाते हैं, धीरे धीरे एक कर्व को ऐसे शेप दे रहे हैं, तो उसमें क्या होता है 4 5 4 5 कर्व बनते। तो इस तरीके से धीरे हुआ, फिर इस तरीके से ऐसे ऊपर गया, फिर एक ऐसे बीच में सेंटर पे। बहुत ध्यान देना, एकदम टिप तक नहीं है, सिर्फ यहाँ तक है। फिर थोड़ा गैप आया बीच में, 1 2 3, फिर 1 2 3 4, ये अपने आईलैशेस हो गए। एक हाथ अलग अलग सेंटर, एक हाथ ऐसे अकेला अकेला डाल दिया। फिर यहाँ पे आए 1 2, इस तरीके से देखो 1 2 का मतलब ये होता है कि एक धीरे धीरे ले जा रहा हूँ, एक पूरा ऊपर नहीं ले जा रहा। मेरे को देखो मैं इस तरीके से छोटे छोटे बना रहा हूँ, उनको कंबाइन कर रहा हूँ, ठीक है, इस तरीके से, और पास पास रखना, ठीक है, इस तरीके से धीरे, और ये आईलैशेस ऊपर वाले हो गए, ठीक है। नीचे वाले बहुत कम बनाना है, बहुत हल्के तरीके से, एक फिर उसे क्रॉस करता हूँ, मतलब ऐसे नीचे की तरफ गिर रहे हैं और दूसरा उसे क्रॉस किया, बस एक इतने का एक पेयर बनाना है, ठीक है। तो ये एक बना, फिर ये एक, फिर सेंटर में एक अकेला, ठीक है, इस तरीके से बनाते चले जाना है। थोड़ी सी डायरेक्शन चेंज होगी, यहाँ पे ऐसे सेंटर की तरफ फोकस रहेंगे, फिर ये बाहर की तरफ ऐसे गिरते से आएंगे एंड में, ठीक है, एक हाथ, फिर ऐसे नीचे की तरफ, फिर ऐसे एक हाथ, फिर 2-3 का पेयर, फिर सिंगल, फिर ऐसे। ऊपर ज्यादा घने हैं, ऊपर ज्यादा डेंस है, नीचे उतने ज्यादा नहीं है, तो नीचे वाले बहुत ज्यादा ऐसे लंबे और घने मत बना देना जैसे ऊपर बनाए हैं। ओके, तो इतना ड्रॉ करो।